दोस्तों, Indian Oil corporation limited के द्वारा काफ़ी अच्छी अप्रेंटिस भर्ती निकाली गई है, जो करीब 1600 से भी अधिक सीटों पर यह बहाली आपकी होने वाली है। इसमें काफ़ी सारे कैंडिडेट को मौका दिए गए हैं जो केवल दसवीं पास है, दसवीं के साथ आईटीआई किए हैं। इसके अलावा जो ट्वेल्थ पास है, जो ग्रेजुएशन पास है, जो डिप्लोमा वाले हैं, उन सभी कैंडिडेट को यहाँ पर मौका दिए गए हैं। और इस अप्रेंटिसशिप की खास बात यह है कि इसमें आपकी जो सिलेक्शन प्रक्रिया होगी ये मेरिट के आधार पर नहीं होगी। इसके लिए आपको ऑनलाइन टेस्ट देने पड़ेंगे, तभी आपका इसमें सिलेक्शन होने वाले हैं। कई बार आप लोग बोलते हैं कि अप्रेंटिसशिप क्या होता है, क्यों इसके लिए अप्लाई करनी चाहिए। देखिए, अप्रेंटिसशिप एक प्रकार से समझिए शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग होता है। इसमें आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में सिखाई जाती है। कई बार क्या होता है कि अलग-अलग सेक्टरों में बहाली आती है या गवर्नमेंट सेक्टर की भी कई बार बहाली आती है, तो उसमें पूछी जाती है कि आपने अप्रेंटिसशिप किया है। अगर आप अप्रेंटिसशिप किए होते हैं तो उस फॉर्म को भरते हैं तो उसमें आपको छूट मिल जाता है, उसमें वेटेज आपको मिल जाता है। तो ये सब बेनिफिट होता है। अगर आप इस प्रकार की कैंडिडेट है, अगर आप इच्छुक है तो अप्लाई करेंगे। इसमें कोई भी फी भी नहीं आपको रखी गई है। कोई किसी भी कैटेगरी के अगर आप है तो विदाउट फी का आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी समझते हैं कि इस अप्रेंटिसशिप के लिए आवेदन कौन कर सकते हैं, कब से कब तक आवेदन होगी, उम्र सीमा क्या होगी, चयन प्रक्रिया कैसे होगा, तमाम जानकारी को पहले हम क्लियर कर करते हैं आपको। सबसे पहले समझिए कि इस अप्रेंटिसशिप के लिए आवेदन कब से होंगे। तो आवेदन आपकी 16 दिसंबर 2023 10 बजे से आरंभ होगी। 5 जनवरी 2023 शाम 5 बजे तक आपकी आवेदन प्रक्रिया चलेगी। इस फॉर्म को भरने के लिए आपकी उम्र सीमा रखी गई है कि मिनिमम 18 वर्ष तो होनी ही चाहिए, मैक्सिमम आपकी 24 वर्ष होगी। एज आपकी जो काउंट होगी 30/11/2023 के अनुसार होगा। 5 साल का रिलैक्सेशन है एस सी एस टी वाले के लिए 29 साल, वही ओबीसी वाले होंगे उनका 27 साल एज रखा गया है। इसमें आपकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, तो अलग-अलग यहाँ पर कोड दिए गए हैं, जिस-, जिसमें देखेंगे यहाँ पर कोड 107 दिए गए हैं, चूँकि ट्रेड अप्रेंटिसशिप के लिए, फिटर के लिए, तो इसमें मैट्रिक आपकी कम से कम होनी ही चाहिए। मैट्रिक के बाद आपने जो ट्रेड में अप्रेंटिसशिप निकाले गए, जैसे ये फिटर में है तो फिटर से आपने आईटीआई किया होना चाहिए, चाहे वो एससीवीटी से हो, एनसीवीटी से हो, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जानकारी ऊपर में आपको मिल जाती है जब Notification को आप देखेंगे। दोस्तों, Indian Oil corporation limited Bharat में सबसे बड़ी वाणिज्यिक कंपनी है जिसमें आपको अप्रेंटिसशिप करने का मौका मिल रहा है। तो इस प्रकार के मौका आपको बार-बार नहीं आती है, इसको आप नहीं गवाए। यहाँ पर देखेंगे तो स्टेट का नाम मिलता है, यहाँ पर आपके कोड दिए गए हैं, साथ ही साथ देखेंगे अप्रेंटिसशिप किस प्रकार की है, किस ट्रेड में है, उसकी जानकारी मिलती है, टोटल कितने सीटें हैं, कैटेगरीज बाय जनरल में E W S, S C, S T, O B C, विकलांग के लिए कितने हैं, उसकी जानकारी आपको यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको देखना होगा कि जिस भी प्रकार की आप ट्रेड में अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं उसका एक कोड दे दिए गए हैं। जैसे दिल्ली में इतने सारे ट्रेड में आपके अप्रेंटिसशिप है, इसके अलावा हरियाणा में देखेंगे इतने सारे ट्रेड में है, पंजाब में देखेंगे इतने सारे ट्रेड में है, आपको हिमाचल प्रदेश में इतने सारे ट्रेड में है। इसके अलावा जब नीचे आएंगे चंडीगढ़ में है, राजस्थान में है और यहाँ पर जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश, साथ ही साथ नीचे जब आप आएंगे यहाँ पर बिहार में भी काफ़ी अच्छी अप्रेंटिसशिप अलग अलग ट्रेडों में है। तो आपको देखना होगा कि किस ट्रेड के लिए आपको अप्लाई करना है। जैसे अगर मान लीजिए आप बिहार से आते हैं, आपको अप्रेंटिसशिप जो करना है वो फिटर में करना है, तो इसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, तो इसका कोड पहले ध्यान रखिएगा कि कोड क्या है। इसी प्रकार सभी स्टेट का देखने का सेम तरीका है, इसका कोड ध्यान रखिएगा। बाकी इसी Notification में जब आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन की जानकारी कोड के अकॉर्डिंग दिए गए हैं कि जिनका भी कोड 107 है तो उनके लिए बताया गया कि कम से कम आपकी जो मैट्रिक है वो तो होनी चाहिए। मैट्रिक के अलावे आपके आईटीआई 2 साल वाला होनी चाहिए जो कि एससीवीटी एनसीवीटी में हो। जिनका कोड मान लीजिए 108 होगा उनको भी बताया गया ये इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में बहाली है तो इसमें मैट्रिक आपकी होनी चाहिए, 2 सालों का आईटीआई होनी चाहिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में एससीवीटी एनसीवीटी से, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अलग अलग कोड यहाँ पर निर्धारण कर दिए गए, कोड वाइज आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन दे दिए गए हैं जिसको आपको खुद से ही चेक करना होगा। अब इसमें सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार होगा, तो सिलेक्शन के लिए सबसे पहले आपका रिटेन टेस्ट होगा। देखिए रिटेन टेस्ट ऑनलाइन माध्यम से है, इन बातों को ध्यान रखिएगा। रिटेन टेस्ट में जो जितने बेहतर स्कोर करेंगे उनका मेरिट बनेगी, फिर उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल होगा, फिर आपको यहाँ पर अप्रेंटिसशिप के लिए बुलाया जाएगा। अप्रेंटिसशिप की अवधि क्या होगी, तो अप्रेंटिसशिप की अवधि कोई कोई आपको 12 महीने वाला भी है, कोई कोई आपको 6 महीने वाला भी आपको अप्रेंटिसशिप देखने को मिलेगा। बाकी जो आपकी रिटेन टेस्ट होगी वो ऑनलाइन होगा, इसमें आपको एमसीक्यू यानी मल्टीपल क्वेश्चन चॉइस वाले होंगे जिसमें 4 विकल्प मिलेंगे, एक आपको आ, सही करना होगा, जो सही होगा इसका जो भी पैटर्न है उसकी जानकारी भी आपको दिए गए हैं कि क्या इसका पैटर्न रखे गए हैं। इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको वेरिफिकेशन के समय आपको देने पड़ेंगे उसकी भी जानकारी Notification में दे दी गई है और अप्लाई कैसे करना है उसकी भी जानकारी आपको दिया गया है। तो ये इसका ओवरऑल जानकारी था। बाकी जानकारी के लिए Notification का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दिया, वहां से डाउनलोड कर लीजिए, आप खुद से भी Notification को रीड आउट कर सकते हैं। 16 तारीख को एक डिटेल video लाएंगे जिसमें आपको बताएंगे कि इसका फॉर्म आप कैसे भर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको पूरी जानकारी मिली होगी इस अप्रेंटिसशिप भर्ती को लेकर। फिर भी किसी भी प्रकार के कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।